हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं upcoming Yamaha R15M के बारे में। जब दोस्तों इस वीडियो में अपकमिंग Yamaha R15M के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों R15M में आपको क्या क्या अच्छी चीज़ें देखने को मिलती है, ऐसे आपको मैं टॉप फाइव रीज़न बताने वाला हूँ। अगर दोस्तों आप जानना चाहते हैं R15M के बारे में तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सकें। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं R15M में आपको क्या क्या चीज़ें देखने को मिल जाती है। नहीं, पहले आप प्राइस के बारे में जान लीजिए कि क्या प्राइस आपको देखने को मिलती है, उसके बाद मैं आपको टॉप फाइव रीज़न के बारे में बताऊंगा। दोस्तों R15M जो है वो एक्स शोरूम प्राइस आती है लगभग one lakh ninety seven thousand, एक लाख संतानवे हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। बात कर ली दोस्तों इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो आपको मैं क्लियर कर दूं हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग one lakh sorry two lakh thirty two thousand, दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये बाइक आपको ऑन रोड प्राइस देखने को मिल रही है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए अब आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक के टॉप फाइव रीज़न के बारे में। सबसे पहला रीज़न है दोस्तों इस बाइक की पावर एंड परफॉर्मेंस। भाई R15 एक ऐसी बाइक है, ठीक है, जिसकी सबसे खास चीज़ पता है क्या है, भले आपको जस्ट 150 CC की वो बाइक मिले, लेकिन इसकी जो परफॉर्मेंस है भाई साहब वो आपको बहुत तगड़ी देखने को मिलेगी। भले इसमें आपको 18.4 का पीएस पावर है, थर्टीन, फोर्टीन पॉइंट टू का टॉर्क है, ऐसा हमें लगता है कि पावर एंड टॉर्क बहुत कम है, लेकिन भाई साहब यही बाइक आपको ऐसी परफॉर्मेंस निकाल कर देती है कि 200 CC bike को पूरा पूरा टक्कर आपको देगी, मतलब पूरा पूरा टक्कर ये 200 CC bike को देने का रखती है। तो एक सबसे बड़ा और पहला कारण निकल के आता है दोस्तों इस बाइक को खरीदने का, वह दोस्तों इसकी परफॉर्मेंस, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों इस बाइक का एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट जो है हमें देखने को मिल जाता है। दोस्तों नेक्स्ट रीजन है इस बाइक को खरीदने का, वह इस बाइक का इंजन क्वालिटी। अब आपको पता है दोस्तों यामाहा एक जापानीज ब्रांड है। सो जापानीज ब्रांड होने की वजह से आपको इसकी जो इंजन क्वालिटी है भाई आपको बहुत सॉलिड देखने को मिलेगी। यहाँ पे जो इंजन क्वालिटी कंपनी ने दिया है वो भाई बहुत ज़्यादा प्रीमियम है, क्योंकि भाई आपको पता है जापान भाई जितनी भी जापानी चीज़ें होती है खासकर उनकी जो इंजन क्वालिटी होती है भाई वो नेक्स्ट लेवल होती है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों इसे खरीदने का, वह दोस्तों इस बाइक का इंजन क्वालिटी। इस बाइक को खरीदने का जो नेक्स्ट रीज़न निकल कर आता है दोस्तों वो आ जाता है इस बाइक का फीचर। आपको बता दूं इस बाइक में आपको जो फीचर देखने को मिलते हैं दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। इसमें दोस्तों आपको ना टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलता है। इसमें आपको जो फीचर है आपको सारे मिलेंगे, like speedometer, tachometer, trip meter, odometer clock, ABS light, fuel gauge, service reminder, low oil indicator, low battery indicator, distance to empty indicator, Bluetooth connectivity के सारे फीचर आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। मतलब फीचर्स के मामले में भी दोस्तों बाइक बहुत अच्छी निकल कर आती है।
और फीचर्स के मामले में दोस्तों इस बाइक का कोई डाउट नहीं है, तो इस रीज़न से भी आप इसे खरीद सकते हैं। नेक्स्ट रीज़न है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिज़ाइन। अब जब भी हम एक स्पोर्ट्स बाइक ले रहे हैं, खास खासकर फेयरिंग स्पोर्ट बाइक यानी कि फेयरिंग वाली बाइक, तो भाई साहब हमें लुक चाहिए। अब आपको मैं बता दूं इस बाइक का आपको जो लुक एंड डिज़ाइन है दोस्तों आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। अगर आप किसी भी 150 सेगमेंट बाइक से इसकी कंपेयर करें तो इसकी मेरी गारंटी है इस सेगमेंट में इससे मतलब अच्छी प्यारी लुकिंग बाइक आपको मिल ही नहीं सकती यार। इसके मतलब लुक एंड डिज़ाइन की बात ही अलग है। लुकिंग वाइज दोस्तों आर वन फाइव एम जो है ना बहुत प्यारी लगती है और कहीं ना कहीं आर वन फाइव का इंडियन मार्केट में इतना ज़्यादा सेल होना, इतना ज़्यादा बिकने का एक बहुत बड़ा कारण निकल के आता है दोस्तों इस बाइक का लुक एंड डिज़ाइन। लुक के कारण दोस्तों लोग इसे बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। दोस्तों इसे खरीदने का जो नेक्स्ट रीज़न निकल कर आता है वो आता है इस बाइक का माइलेज। आपको बताना चाहूँगा इस बाइक में आपको जो माइलेज एंड जो परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलता है वो आपको बहुत तगड़ा देखने को मिलता है। भाई साहब माइलेज के मामले में ये बहुत ज़्यादा बेहतर है और यही इस बाइक की एक खास बात है कि भाई आपको परफॉर्मेंस तो देगी देगी, साथ में आपको जो माइलेज है वो भी ऑफर करेगी। उसका सबसे बड़ा कारण है दोस्तों इस बाइक का इंजन क्वालिटी, इंजन टेक्नोलॉजी। इसके इंजन में आपको पता है वीवीए टेक्नोलॉजी मिलता है जिसे कहते हैं वेरिएबल वॉल्यूम एक्वेशन। इस टेक्नोलॉजी की वजह से दोस्तों ये चीज़ पॉसिबल हो पाती है कि आपकी बाइक परफॉर्मेंस भी दे रही है और माइलेज भी दे रही है, क्योंकि यहाँ पे जो वॉल्व होते हैं भाई उसको कंपनी ने वैसा ही सेट करके रखा है। हो सके तो कभी वीवीए पे बात करेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ा कारण है दोस्तों, ये माइलेज आपको लगभग फोर्टी चालीस के आसपास का माइलेज जो है इसलिए आपको ये ऑफर कर देती है। दोस्तों इसे खरीदने का जो नेक्स्ट रीजन निकल कर आता है वो निकल कर आता है दोस्तों इस बाइक का मेंटेनेंस कॉस्ट। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा इस बाइक का आपको जो मेंटेनेंस कॉस्ट है ना भाई वो भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिलता है। ये जो बाइक है दोस्तों बहुत ज़्यादा अच्छा मेंटेनेंस का मतलब इसका जो मेंटेनेंस है बहुत ज़्यादा सुपर है। ये बाइक जो है काफ़ी लो मेंटेनेंस बाइक है, क्योंकि भाई इंजन अच्छा है, माइलेज अच्छा है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा लो मेंटेनेंस बाइक है। और इतनी ज़्यादा लो मेंटेनेंस बाइक है कि जिस वजह से दोस्तों आपको बता दूं कि आप जो है मतलब ईजी टू इसे मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि भाई मेरी सैलरी कम है, मैं ज़्यादा पैसे नहीं कमाता हूँ, how this maintain this bike, मैं इसे कैसे मेंटेन करूँगा, बट मैं आप क्लियर कर दूँ दोस्तों आपको मेंटेनेंस का टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस बाइक का जो मेंटेनेंस है वो काफ़ी लो है, क्योंकि इंजन क्वालिटी बहुत बेहतर है। और एक सौ पचास सीसी की बाइक है तो भाई क्या ही मेंटेनेंस आपसे लेगी। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो रीज़न है दोस्तों जिस रीज़न से आप आर वन फाइव एम को खरीद सकते हैं। तो ये सारे रीज़न मुझे देखने को मिले आर वन फाइव एम को खरीदने के। अगर आपकी तरफ से आपको लगता है कि समीर भाई ये भी रीज़न हो सकता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। और I hope आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।